क्या बताया गया function में कि अगर f such f such that A to B एक function है, या दूसरा नाम इसका क्या है, मैपिंग है, तो ए के सभी एलिमेंट को क्या कहते हैं हम, डोमेन, और बी के एलिमेंट को कोडोमेन। इसमें हमने कहा था अगर मान ले y is equal to f x है तो एक्चुअली x किसको बिलोंग करेगा, a को बिलोंग करेगा, और y किसको बिलोंग करेगा, b को बिलोंग करेगा। डोमेन के सभी एलिमेंट की अलग अलग इमेज होनी चाहिए अपनी, मतलब एक से अधिक इमेज नहीं, अपनी डिस्टिंक्ट इमेज होनी चाहिए, ठीक है। और कोई भी ऐसा एलिमेंट उसमें ना हो जिसकी इमेज ना हो, सबकी इमेज होनी चाहिए, ठीक है। और कोडोमेन के वो एलिमेंट जो इमेज होते हैं उनको हम क्या कहते थे, रेंज कहते थे। तो यहाँ तक बात हो चुकी थी। अब हम टाइप्स ऑफ मैपिंग की बात हो गई थी कि वहीं से बात को उठाएंगे। Types of function, types of function पहले तो समझ लिया जाए। ये ए है और ये बी है, और जो function है वो ए से बी के बीच रिश्तेदारी है। ये सेट ए है, ये सेट बी है। ए के एलिमेंट क्या है, वन टू थ्री फोर, इसके एलिमेंट क्या है, ए बी सी डी। तो वन का इमेज ए, टू का इमेज भी ए हो सकता है, दो एलिमेंट डोमेन का इमेज सेम हो सकता है <clears throat> लेकिन एक एलिमेंट के दो इमेज नहीं हो सकते। थ्री का इमेज बी और फोर का इमेज सी। तो पहला हमने बताया था कि one one function, one one function, Hindi में इसको ऐसे कि एकैकप्रतिचित्रण कहते हैं, प्रतिचित्रण कहा जाता है, पति चित्रण नहीं, one one function. तो वन वन में का क्या हमने बताया था, इसका दूसरा नाम है इंजेक्शन, इंजेक्टिव। एक इंजेक्शन एक को लगता है, इसलिए उसको याद करने का तरीका है। तो वन वन में क्या कहा गया कि डोमेन के हर एक एलिमेंट, कल आए थे आप, हाँ तो ध्यान से सुन लीजिएगा, डोमेन के हर एक एलिमेंट की डिस्टिंक्ट इमेज होनी चाहिए, यानी in the one one function every element of domain should have the distinct image. तो डेफिनेशन आप उसकी लिख भी सकते हैं, थोड़ा लिख लीजिए अपने आप। अ function लिखिए आप, function f such that A to B is called one one function, one one और इंजेक्टिव, दूसरा नाम लीजिए injective, if different different elements of A या every element of A will have the distinct image in B, will have the distinct image in B.
अब इसको, ये तो थ्योरेटिकल अप्रोच हमारी हो गई। थ्योरेटिकल अप्रोच में वन वन दिखाने का तरीका ये रे डायग्राम भी हो गया, इस एरो से हम दिखा सकते हैं। दूसरा तरीका जो मैथमेटिकल अप्रोच हमारी ये है, देखो ध्यान से क्या करेंगे कि हम यहाँ पर दो एलिमेंट मानेंगे एक्स वन और एक्स टू, किस में मानेंगे, डोमेन में मानेंगे, और हम कहेंगे कि y is equal to f x one और y is equal to f x two, और हम यहाँ मान लेंगे कि ये एक्स वन एक्स टू की इमेज कैसी है, सेम है। मैं यहाँ y मान लेता हूँ, y है सबकी इमेज, ठीक है। हम यहाँ मान लेंगे कि let f x one is equal to f x two, मतलब दो एलिमेंट डोमेन की सेम इमेज है, तो हमारा जो डेफिनेशन है उसका एक कॉन्ट्रडिक्शन हो जाएगा, वो तो विरोध हो रहा है। आप डेफिनेशन में क्या कह रहे हो कि इसकी इमेज अलग-अलग होनी चाहिए, और आप कह रहे हो यहाँ पर इमेज सेम है, तो इसका मतलब ये हुआ जाकर के कि यहाँ पर हम प्रूफ करके दिखाएंगे कि एक्स वन एक्स टू दो एलिमेंट हैं, वो एलिमेंट भी इक्वल हैं, they are not different, equal हैं। और इक्वल एलिमेंट आप जानते हैं उसका रिपीटेशन नहीं करते, वो एक ही एलिमेंट लिखा हुआ है, ठीक है। तो मैंने एक एग्जाम्पल दिया था, तो दोबारा एक एग्जाम्पल दे देता हूँ। हमने माना कि एफ एक्स बराबर, चूंकि लीनियर ही देना पड़ेगा हमको, मजबूरी हमारी है, या चलिए अब वाजपेयी जी की तरह करते हैं, एक्स वन एफ एक्स बराबर एक्स मान लेते हैं, एक्स क्यूब मान लेते हैं, एक्स क्यूब, स्क्वायर तो नहीं मान सकते ना, स्क्वायर तो प्लस माइनस हो जाएगा। और हमारी जो मैपिंग है वो f such that R to R की है, मतलब रियल नंबर यहाँ भी है और रियल नंबर, इसको हम रियल वैल्यूड function भी कहते हैं। रियल वैल्यूड function मतलब डोमेन भी आर है, रियल नंबर है, और जो, जो आपका रेंज है कोडोमेन वो भी आर है। तो हम क्या करेंगे, हम पहले दो एलिमेंट मानेंगे एक्स वन एक्स टू, किसको बिलोंग करेंगे, आर को। आर बोले तो डोमेन को, ये वाला आर, भाई दो आर है ना, तो आर को हमको एक्सप्लेन करना पड़ेगा ना। और हम मान लेंगे कि दोनों की इमेज कैसी है, सेम है। तो इसका मतलब एफ एक्स वन का मतलब क्या है, x one cube is equal to x two cube. तो कल हमने बताया था कि x one is equal to क्या हो जाएगा, x two. So it is one one, so it is one one, ये one-one function होगा। समझ में आई बात? इस एग्जाम्पल को नोट कर लीजिए, भले आपने नोट किया हो फिर नोट कर लीजिए। अब many one function नाम से लग रहा है कि बहुत चीज़ों का एक ही इमेज होगी, तो हम मान लेंगे कि एफ सच that, जानबूझ के एक्स टू वाई मान रहे हैं। एक्स टू वाई मानने में एक आइडिया लग जाती है कि एक्स वन एक्स टू किसको बिलोंग करेगा और वाई किसको बिलोंग करेगा। बी many one ये Many One होगा कब? इफ, स्पेलिंग जरा मैं इफ लंबा एफ हो गया, उसका रीजन मैं बता रहा हूं। इफ एक्स के दो या दो से अधिक एलिमेंट का इमेज सेम हो, यानी कि इफ टू और मोर एलिमेंट किसके ऑफ एक्स, इसको एक्स मान लो फिलहाल, इसको आप वाई मान लो, X will have the same image, will have the same image, the same image, image कहाँ होती है? In Y, same image in Y. अगर एक्स के दो या दो से अधिक एलिमेंट के इमेज सेम हो वाई में, तो उसको हम Many One function कहते हैं। नींद आ रही है तो इसे है क्या होता है? नहीं, अरे वो अंदर अंदर वो इनवर्ड हो रहा है, हम दिख रहा है। सुनिए ध्यान से एक मिनट, जब कोई एक बात किया करे तो उसी को बात करने दिया करिए, ठीक है। अपनी जो <laughs> आप जरा समझिएगा, इसमें सिर्फ जैसे हम रे डायग्राम से दिखाएं, हम एरो से, तो ये दिख रहा है वन और टू के सेम इमेज है, एक्स वन एक्स टू का सेम इमेज है, ठीक है। तो यहाँ पर हम मैथमेटिकली अगर दिखाएं तो आप लिखेंगे, हम यहाँ क्या करेंगे कि दो एलिमेंट मानेंगे किसमें, एक्स में मानेंगे, हमने एक्स मान लिया ना, और सच that हम कहेंगे कि F x one is equal to F x two, और बाद में प्रूफ क्या कर देंगे, X one is not equal to X two. या उल्टा भी प्रूफ कर सकते हैं कि दो एलिमेंट इक्वल हैं लेकिन उनकी इमेज इक्वल नहीं है, वो ठीक नहीं रहेगा। दो एलिमेंट इक्वल नहीं है तो उनकी इमेज भी, सॉरी इमेज इक्वल है लेकिन एलिमेंट इक्वल नहीं है। मतलब क्या हुआ, एक्स वन एक्स टू दो एलिमेंट है, अलग अलग एलिमेंट है, लेकिन उनकी दोनों की इमेज सेम आ रही है। एग्जाम्पल अगर इसका आप देना चाहें कि भाई कोई एग्जाम्पल बताइए, तो अगर हम कहें कि F such that real number to real number की हम बात करें, ठीक है, और यहाँ पर function मान लें एफ एक्स बराबर एक्स स्क्वायर, तो हम अगर यहाँ पर F x one is equal to F x two करोगे तो आएगा X one square is equal to X two square, तो X one is equal to क्या आ जाएगा, प्लस माइनस एक्स टू। तो आप देख रहे हैं कि एक्स वन की value plus minus X two है। मतलब अगर मैं ऐसे समझाऊं कि एफ वन अगर हम निकालते हैं तो वन ही आएगा, यानी इधर वन है, वन का इमेज भी वन आ रहा है, और अगर एफ माइनस वन निकालें तो तभी वन आ रहा है। तो आप यहाँ क्या देख रहे हैं कि एफ वन और एफ माइनस वन की इमेज तो सेम है, लेकिन वन और माइनस वन आपस में सेम नहीं है, मतलब दो डिफरेंट एलिमेंट के सेम इमेज मिल रहे हैं। तो ये कैसी function हुआ, कैसी function हुआ, कैसा function हुआ? हाँ Many One, कैसी नहीं। जैसे आपने एग्जाम्पल लिया कि F x is equal to sine x, ये है, ये y मान लिया जाता है इसको, ठीक है। मतलब जो x है वो इसका एलिमेंट है और जो रिजल्ट आया है साइन x वो उसका एलिमेंट है। क्योंकि ट्रिग्नोमेट्री function के रूल को फॉलो करती है इसलिए इसको ट्रिग्नोमेट्रिकल function कहा जाता है, ठीक है। अब देखिए ध्यान से, हमने मान लिया दो element x one x two domain के और f x one is equal to क्या मान लिया, एफ एक्स टू। हमने मान लिया कि लेट ये दो इमेज सेम है, तो इसका मतलब क्या होता है, sine x one is equal to sine x two. तो अगर मैं एक्स वन की वैल्यू निकालूं तो आप कहेंगे एक्स टू होगा, लेकिन और वैल्यू भी तो हो सकती हैं। तो हमने पढ़ा है n pi plus minus one to power n x two. याद करिए आप general value of theta eleventh class में आप पढ़ते थे, where n belongs to integer, where n belongs to integer. तो चूंकि एक्स वन की इमेज, भाई देखिए जैसे आपने लिखा, मान लेते हैं लिखा है f x is equal to sine x, और साइन एक्स की वैल्यू आप वन बाई टू लिखते हैं, लिख, लिख रहे हैं आप, ठीक है। तो एक्स थर्टी डिग्री करेंगे तभी वन बाई टू आएगा, और वन एट्टी माइनस थर्टी करेंगे तो यानी कि यहाँ पर थर्टी डिग्री की वैल्यू यानी पाई बाई सिक्स की वैल्यू, और, अ, वन फिफ्टी बोले तो फाइव पाई बाई सिक्स। तीनों की इमेज कैसी आ रही है, सेम आ रही है ना, क्योंकि दो, ये दोनों कैसे हैं, डिफरेंट है। तो ये कैसी, कैसा function है ये, ये many one function है, नोट करिए इसको। नेक्स्ट है Onto function. आंटी का वो तो ऑन टू नहीं, आंटी का मेल वर्जन <laughs> Onto function. देखो ऑन टू मतलब सर पे बैठ जाओ, ऑन सर पे बैठो, ऑन टू, तो इसको दूसरा नाम क्या है, सर्जेक्टिव। नहीं वो याद करने के लिए ऐसा वो, वो वाला सर थोड़ी है कि सर पे बैठ जाओ तो ये वाला सर है, वो जो इसको हेडजेक्टिव ना याद कर लें लोग, बोले कुछ ऐसा बता तो रहे थे ऐसे ऐसे, अच्छा हेडजेक्टिव होगा तो ऐसा ना याद कर लीजिएगा सिंह साहब। आइए ऐसा समझिएगा ज़रा, ये लैंग्वेज अजीब है। कह रहे हैं कि f such that x to y be onto function, onto function if y जो है ना, y बोले तो कोडोमेन, तो y का हर एक एलिमेंट डोमेन के किसी न किसी एलिमेंट का इमेज होना चाहिए। If all the elements, all the elements of y, y बोले तो Codomain is the image, is the image of at least, at least one element of domain, one element of domain. At least क्यों किया गया? क्योंकि आप जानते हैं कि डोमेन के दो एलिमेंट के इमेज सेम हो सकते हैं, हो सकते हैं ना। तो यानी कि कुल मिलाकर के हम कह सकते हैं कि जो कोडोमेन के जो एलिमेंट हैं वो किसी न किसी के इमेज होने चाहिए। यानी हम कह सकते हैं कि यहाँ पर रेंज जो होगी ना वो किसके इक्वल हो जाएगी, कोडोमेन के इक्वल हो जाएगी। भाई हमने क्या कहा था, हमने कहा था कि अगर f such that x to y है तो x के सभी एलिमेंट डोमेन कहलाते हैं, y के सभी एलिमेंट कोडोमेन कहलाते हैं, और y के वे एलिमेंट जो x के एलिमेंट के इमेज है वो रेंज कहलाते हैं। उसमें कुछ हो भी सकते हैं, कुछ नहीं भी हो सकते। तो हमने कहा नहीं भैया, रेंज कोडोमेन के इक्वल होनी चाहिए, ठीक है। तो देखो इसका एक तो तरीका ये होता है कि भाई हम रे से निकाल लें, रे वाला डायग्राम बना दें और इस प्रकार से एरो डायग्राम बना दें। ये एरो डायग्राम, रे ना कहिए एरो डायग्राम कहिए। हम ये एरो डायग्राम बना दें, ये एक्स है, ये वाई है, इधर ए बी सी डी, इधर पी क्यू आर एस। तो ए का पी से, बी का आर से, सी का क्यू से, डी का ऐसे हो गया। ये है Onto नहीं आए तो Onto मैपिंग हो गई। लेकिन हम मैथमेटिकली कैसे इसको प्रूफ करेंगे? कोई कोई एग्जाम्पल आता है तो एग्जाम्पल Onto जो है सर के ऊपर से निकल जाता है। अब मैं उसको लगाने की कोशिश करता हूँ समझाने की, ठीक है। इसको नोट कर लिए पहले, कर लिया। अब देखो ध्यान से, मैं एक आध एग्जाम्पल डिस्कस करता हूँ और 90% 100% तो नहीं कहेंगे, क्योंकि कुछ लोग कहेंगे अच्छा समझ में आएगा, नहीं आएगा समझ में, समझाओ, कहें समझ में आया, नहीं आया, दोबारा समझ में आया, नहीं आया, दोबारा समझ में आया, नहीं आया, दो घंटा बाद आया, बोले आ गया, पहली बार ही आ गया था। <laughs> होता है ना, कुछ लोगों को अगर हम, हम नहीं आया बताएंगे। जरा समझने की कोशिश करो। पहला एग्जाम्पल, अगर मैंने कहा कि f such that R to R, भाई साहब ध्यान से समझिएगा, are to are एक function है, ठीक है, और एफ एक्स बराबर है एक्स स्क्वायर, इसको वाई मानते हैं ना, वाई बराबर एफ एक्स, तो ये Onto है कि नहीं है, तरीका समझिएगा। अब आप कहेंगे ठीक है रे रे बना लेंगे हम, उसमें एरो बना के दिखा देंगे। एरो कितने बनाओगे भैया? कहें बहुत, तो तीन घंटे पूरा पेपर में एरो ही बनाते रहेंगे। यही क्वेश्चन आता है, एरो दे एरो दे एरो दे एरो, पांच कापी भर डाले, बोले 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 हम सब दिखा डालेंगे, कोई रियल नंबर छूटेगा नहीं, तभी छूट गए। सुनो ध्यान से दुनिया वालों, सावधान। यहाँ Onto दिखाने के लिए मैं ऐसे ही बना रहा हूँ, इसका बनाना नहीं है, मैं तो समझा रहा हूँ केवल आपको।
ये है एक्स और ये है वाई, दोनों रियल नंबर हैं, ठीक है। यानी इसको आप एक्स टू वाई भी लिख सकते हैं, लेकिन हम ऐसे लिख देते हैं, ठीक है। देखो ध्यान से, यहाँ सब रियल नंबर, वहाँ सब रियल नंबर है। इसके एलिमेंट को एक्स से डिनोट करते हैं, इसके एलिमेंट को वाई से डिनोट करते हैं, ठीक है। मान लें यहाँ पर one two three four minus one minus two सब रियल नंबर है ना, और उधर भी आपके समझ लीजिए बाद में लिखिएगा one two three four five minus one minus two, ये सब इसके रियल नंबर है, रूट भी हो सकता है, ठीक है। तो हमें बताना यह है कि डोमेन के सभी एलिमेंट, उल्टा बोल रहा हूं, को डोमेन के सभी एलिमेंट डोमेन के किसी न किसी एलिमेंट के इमेज होनी चाहिए। तो इमेज कौन होने चाहिए को डोमेन के? तो हमें किसके पास जाना पड़ेगा? उधर जाना पड़ेगा ना इमेज देखने के लिए, क्योंकि इधर तो कोई एलिमेंट छूटता ही नहीं है, सब कुछ टेस्टिंग वहां करनी पड़ेगी ना। तो हमको अभी क्या हो रहा था, x की वैल्यू आप जब y की वैल्यू दे रहे थे तो x के टर्म में दे रहे थे ना, अभी y के सब पास पहुंचेंगे और उनसे पूछेंगे ये आपके कौन, तभी ये इनके फूफा थे तो बोलेंगे भतीजा हूं मैं, यही बोलेंगे ना आपका। तो आप करेंगे क्या, आप एक्स स्क्वायर को क्या मानेंगे, let x square is equal to y, तो x की वैल्यू क्या आएगी, सो, ये हो जाएगा f under root y is equal to y. समझ में आई बात नहीं आई? मतलब जरा समझिएगा, क्योंकि अब हमको इधर खड़े होना है, इस एलिमेंट से पूछना है कि भैया आप किसके इमेज हो, ठीक है। तो अभी उधर से हम बात कर रहे थे, x से पूछ रहे थे कि वो आपके कौन, तो x अपने टर्म में y की वैल्यू दे रहा था। भाई x से पूछ रहे थे ना कि भाई आपके कौन है, तो आप बताएंगे, आपसे पूछ रहे हैं कि हमारे फूफा, हमारे मामा, हमारे पापा, हमारे हमारे। अभी हम इधर पहुंच गए y के पास, y से पूछेंगे ये कौन, तो जिनको तुम फूफा कह रहे थे, अब फूफा क्या कहेंगे, ये मेरा भतीजा। तो फूफा को अपने टर्म में देना पड़ेगा ना। अब y के पास पहुंचेंगे तो y अपने टर्म में x की वैल्यू देगा। समझ में बात नहीं आई? ठीक है, अब जरा समझिएगा, मैंने वन से कहा भैया ये बताओ तुम किसके इमेज हो, किससे कहा हमने, y से कहा किसके इमेज हो। ये x है ना, ये क्या है, ये एक्चुअली x है। रूट वाई क्या चीज है, y के टर्म में दिया गया लेकिन है तो x ना। समझ में बात आ रही है? हमने वन से कहा आप किसके इमेज हो, उसने कहा भैया मैं रूट वन का इमेज हूं। हमने कहा तुम किसके इमेज हो, तो किसका इमेज है ये, और रूट वन की वैल्यू क्या होती है, प्लस माइनस वन, यानी कि वन का भी ये इमेज है और माइनस वन का इमेज है, है। सबको टेस्ट करेंगे लेकिन मैं पूरी, अरे यार पूरी बात तो कंप्लीट हो जाने दिया करो, तुम तो बिल्कुल पहले से टांग लगा के आगे बढ़ जाते हो। हमने पूरी बात कंप्लीट कर दी अपनी, तो जब कंप्लीट हो जाए तब बात करिए आप। भाई पूरी बात तो सुन लिया करिए, पहले वो वो करके भाग पड़े हैं? भाई पूरी बात तो हो जानी चाहिए। जैसे कोई बात कही वो करके भागे, बोले ये तो तुम छोड़ ही गए थे, वो भी तो हमने कहा था आपसे। तो बहुत जल्दबाजी मत किया करिए, ठीक है, वो जल्दबाजी नुकसानदायक आपके लिए होगी। हम टू के पास पहुंचे, हमने टू से कहा कि आप किसके इमेज हैं, किससे कहा हमने, टू से कहा, तो टू कहेगा हम रूट टू के इमेज हैं। रूट टू है यहाँ है कि नहीं है, हो गई रियल नंबर रूट टू भी तो होगा, रूट टू भी है, रूट थ्री भी है। हम माइनस वन के पास पहुंचे, हमने माइनस वन बोले तो वाई, हमने कहा आप किसके इमेज हो, बोले हम रूट माइनस वन के इमेज हैं। रूट माइनस वन ऐसा है यहां पर है, यानी कि y की निगेटिव वैल्यू के लिए यहां पर वैल्यू एग्जिस्ट नहीं करती है, यानी माइनस वन किसी के इमेज नहीं होगा। तो ये आपका Onto हुआ। जैसे एक पिक्चर देखी थी, उसमें कोई था वो अपना किसी की पार्टी में जाके खाता था, किसी की पार्टी में चले गए, घुस गए, जल्दी जल्दी खाया, अकेले रहता होगा, हमको याद नहीं पिक्चर। और जैसे कोई पूछे भाई आप कौन, बोले हम लड़की की तरफ से हैं, किसी के लड़के की तरफ से हैं, तो एक जगह पूछ रहा था लड़की की तरफ लड़के की तरफ से हैं। अच्छा कोई पूछने आता था तो जल्दी शुरू कर देता था, जल्दी जल्दी खा लें। कहें किसकी तरफ से हो, कहें लड़की की तरफ से हैं। बोले अच्छा तेरा ही की पार्टी में लड़की की तरफ से आए हो तुम। हाँ क्या होती है, नहीं होती क्या उसको, आजकल पार्टी ही होती है, आजकल बड़ा टेंट लगा के वो करके सब बढ़िया सब बुला के खिलाया जाता है, ठीक है। अब, अब नहीं होता, वरना उसको पार्टी ही धूमधाम से की जाती कि बुजुर्ग लोग जो है जब जाते थे तभी ढोल, ढोल नगाड़ा करके उनको विदा किया जाता था।
फोटो भी तो लगती है मालिक साहब।
हाँ लो एक फोटो भी लगती है। तो कुल मिलाकर के ये भाई साहब फंस गए, तो बोले तेरा ही पार्टी, अब भाई खा तो चुके थे, ना पापा ने बताते नहीं, पापा ने कहता भेज दिया था हम चले आए, ये लो प्लेट छोड़ के भाग गया। तो माइनस वन के पास पहुंचे, हमने कहा आप किसके इमेज हो, किसका इमेज है, तो आप कहेंगे क्या, आप कहेंगे कि y की निगेटिव वैल्यू के लिए रूट y exist नहीं करता है, for negative y minus y root minus y does not exist, does not exist कहां पर, in codomain, in sorry in domain, so it is not onto, so it is not onto. समझ में आई बात नहीं, not Onto. अब ये लिखिए, फिर एक और एग्जांपल समझाते हैं तब समझ में और आएगा। नोट करिए इसको। हमने कहा natural number to real number <clears throat> एक मैपिंग है, और एफ एक्स बराबर टू एक्स इसको वाई मानते हैं ना आप, तो जरा हम डायग्राम के हिसाब से समझ लें।
अगर इसका एरो डायग्राम बनाते हैं, ये नेचुरल नंबर है, ये रियल नंबर है। नेचुरल बोले तो वन टू थ्री फोर फाइव ये, और रियल नंबर तो आपका one two three four five minus one minus two up to one by two root two कुछ भी हो सकता है, ठीक है। अगर यहाँ से देखें तो वन, अगर x को वन रखेंगे, इधर देखिए x को वन रखते हैं तो y क्या मिलेगा, टू मिलेगा। x को वन रखें तो क्या मिलेगा, y to मिलेगा। x को <clears throat> to रखिए तो y क्या मिलेगा, फोर मिलेगा। x को थ्री रखिए y क्या मिलेगा, सिक्स मिलेगा, सिक्स मिलेगा। तो आप ऐसे लिख सकते हैं, ऐसे भी बना सकते हैं। आप लिख सकते हैं this shows that odd numbers of real number, sorry domain, all the elements of domain will have only its image as a that even number. यानी डोमेन के जितने भी एलिमेंट हैं उनकी जो इमेज है वो इवन नंबर है, and odd and other numbers are not the image, so it is not onto. काम खत्म हो गया। तो रे एरो से भी आप शो कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ क्लियर हो गया ना कि ये इसकी इमेज नहीं है, नहीं क्लियर हो गया। अब दूसरा मैथमेटिकली कैसे प्रूव किया जाए, तो हमें किधर जाना पड़ेगा, उसे उधर जाना पड़ेगा। देखिए तो हम ये y है ना, तो हमने टू एक्स को क्या मान लिया, तो y से जब पूछेंगे तो y अपने टर्म में रिश्तेदारी घोषित करेगा ना, तो x की वैल्यू भी y के टर्म में आएगी, क्योंकि y का रिश्तेदार x है ना, तो y बताएगा कि हमारा x से क्या रिश्ता है। तो x से क्या लिखेंगे हम, y by two. तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा f y by two is equal to y. अब हम किसके पास चल रहे हैं, चलो उसे नौटंकी होता है, जैसे, जैसे चलने लगते हैं नगाड़ा होता है, जा रहे हैं वो इधर इधर चले गए। अब पहुंचे किसके पास, वन के पास। हमने वन से कहा, वन बोले तो y, हमने वन से कहा आप किसके इमेज हो, तो किसका इमेज है, वन बाई टू। बोले वन बाई टू के साथ हम आए, वन बाई टू हमको साथ लेके आए, वो देखो वन बाई टू, तभी मैं खा रहा हूँ पार्टी, कोई ऐसे ही वैसे आया हूँ मैं, मैं भी रेस्पेक्टेड पर्सन हूँ। <laughs> तो सामने वाला जूता उतारा, बोले अभी वन बाई टू को तो इन्वाइट ही नहीं किया हमने, कार्ड ही नहीं भेजे, तुम कहाँ से घुस आए जा करके। तो ये वन छूट गया ना, ये ऑन टू है नहीं है। तो आप लिखेंगे क्या, आप लिखेंगे कि डोमेन के हर एक नंबर, कोई एक नंबर उठा लीजिए, कोई एक नंबर टेस्ट कर लीजिएगा, आप लिखेंगे फॉर वन बिलोंग्स टू किसको, R, one by two does not belongs to N. One के लिए यहां वन बाई टू बिलोंग नहीं करता है, यानी वन किसकी इमेज होनी चाहिए थी, वन बाई टू की, और वन बाई टू यहां पर है नहीं, so does not belong to N, so it is not onto. समझ में ही बात नहीं है, it is not onto. अगर ये ऑन टू नहीं है तो तो इनटू हो जाएगी, काम खत्म। तो इनटू मैपिंग का भी तरीका हम कर सकते हैं कि इनटू है कि नहीं है। इनटू को भी इस तरीके से, इनटू में 90% तो हम एरो बना देते हैं, एरो डायग्राम में कोई एक एलिमेंट छोड़ देंगे कि देखो ये नहीं है किसी का इमेज, सबकी टेस्टिंग नहीं करनी है, कोई भी एक छूट जाएगा तो अपने आप वो इनटू मैपिंग हो जाएगी। तो ये आपका Onto मैपिंग का एक एग्जाम्पल, समझ में आ रही बात। अच्छा, अगर, अगर, अगर ये थोड़ा चेंज हो जाए, ये real number to natural number होता, अब चेंज हो गया, अगर ये real number to natural number होता तब क्या होता, तब ये Onto होता, क्योंकि यहां पर क्या मिलेगा, natural number 1 2 3 4 5 6 tick tick tick, यहां पर माइनस वन भी है, माइनस टू भी है, रूट टू भी है, वन बाई टू भी है। तो यहां जिसके पास भी पहुंचेंगे, 2 भाई साहब किसके इमेज, वन बाई टू के, यहां पर है, 3 किसके image, one by three by two यहां पर है। आप, आप क्या लिखेंगे फॉर सेकेंड पार्ट के लिए, for all y belongs to, क्यों
माइनस वन डोमेन में है, माइनस वन की कोई इमेज है ही नहीं कोडोमेन में।
यार ये वो बात सही है, हाँ माइनस वन की तो कोई इमेज ही नहीं होगी जाकर के। अरे हैं क्या बता रहे हो, अच्छा वो नेचुरल नंबर उसको हमने मान लिया, हाँ ये function एग्जिस्ट नहीं करेगा। क्या है तुम लोग दिमाग, हाँ बता रहे हो डज not exist, मन में बोल रहे थे आप, मतलब वैसे तो Onto है लेकिन माइनस वन चूंकि रियल नंबर यहाँ पर है और माइनस वन की इमेज क्या होनी चाहिए थी, तो अच्छा उल्टा कर देते। चलिए चलिए क्वेश्चन चेंज करेंगे ना, फिर हम क्वेश्चन चेंज किए दे रहे हैं। चलिए इस क्वेश्चन के लिए हम क्वेश्चन चेंज करेंगे। अब function एग्जिस्ट करवाया है तो फिर function एग्जिस्ट हो गई होगा, हमने इसको कर दिया एक्स स्क्वायर, चलेगा आप, अब एग्जिस्ट करेगा नहीं करेगा, अभी भी नहीं करेगा। वन बाई टू का स्क्वायर करोगे तो वहां पे एग्जिस्ट नहीं करता है, ठीक है, तो ये function ही नहीं है, ठीक है। तो समझ में आ गई बात, हाँ समझ में आ गई। ज़्यादा एग्जाम्पल अपनी तरफ से देने से यही गड़बड़ होता है। हम्म? तो ये Onto मैपिंग हो गई। अगली मैपिंग है into mapping. Into mapping जो Onto ना हो तो इनटू की डेफिनेशन क्या लिखेंगी कि f such that x, f such that x to I be into mapping if at least one element of codomain is there which is not the image of any element of domain. Codomain का कम से कम एक एलिमेंट ऐसा होगा जो इसका इमेज नहीं होगा। उसके लिए आपको मैथमेटिकली जरूरत नहीं, एरो से बना करके शो कर दोगे, कोई एक एलिमेंट बस उसमें दिखा दो कि ये नहीं है किसी का इमेज, और हो, हो तो उनको पकड़े बैठे रहो, इनको हमने पकड़ लिया, ये किसी की इमेज नहीं है और तुम हो तो तुम जानो, ठीक है। इसके बाद अगला है, ये मेन तीन इसी टाइप के हैं। अब एक होता है one one onto, one one onto, one one onto को बाइजेक्टिव भी कहते हैं। बाई माने दो होता है, तो One-One भी हो और Onto भी हो। One-One की कंडीशन आप पहले फॉलो कराएंगे, फिर Onto की कराएंगे, ठीक है। एक होता है One-One into, जो One-One भी हो और इनटू भी हो, यानी एक का एक से इमेज हो, One-One का कंडीशन बता चुके हैं और इनटू की कंडीशन भी उसमें फॉलो कराएंगे। इसमें है Many One Onto भी हो सकता है। अच्छा, One-One Onto को One-One करस्पॉन्डेंस भी कहते हैं, इसको One-One करस्पॉन्डेंस भी कहते हैं, करस्पॉन्डेंस भी कहते हैं, तो कंफ्यूज ना होइएगा। एक Many One Onto होगा, Many One Onto, जो Many One भी हो और Onto भी हो, क्वेश्चन हम इसको सीखे हैं। एक Many One into भी हो सकता है, Many One into भी होगा, मतलब Many One भी हो और इनटू भी हो। एक होता है identity function, identity function f such that x to y is identity function. अगर x का जो इमेज x के साथ ही हो, यानी एफ एक्स बराबर x हो, एफ एक्स बराबर क्या हो, x हो, तो उसको हम क्या कहते हैं, आइडेंटिटी function कहते हैं। अगला है constant function. Constant function, constant function में क्या होता है कि डोमेन के हर एक एलिमेंट की एक ही इमेज होती है, डोमेन के हर एक एलिमेंट की इमेज को डोमेन में एक ही होती है, वो, वो constantfunction होता है। जैसे मान लिया, ज़्यादातर ये एरो डायग्राम से ही दिखेगा, जैसे one two three four A B C D E. तो अब एक सिंपल सी बात, यहाँ बहुत सारे एलिमेंट भी नहीं होंगे क्योंकि तो, अरे क्या लिख रहा हूँ, तो वन की इमेज ए, टू की इमेज ए, थ्री की इमेज ए, फोर की इमेज ए, ऐसा हो सकता है ना। तो ये आपका Many One into भी हो गया, लेकिन Many One into ऐसे भी हो सकता था ना कि ये टू और थ्री इससे जुड़े होते, लेकिन यहाँ सभी एलिमेंट एक ही से जुड़े होते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं, constantfunction, ठीक है। तो function के टाइप तो समझ में आ गए, वो ये सब क्वेश्चन आएंगे तब हम बात करेंगे, ठीक है। तो function के टाइप तो समझ में आ गए, कल इसके क्वेश्चन डिस्कस किए जाएंगे, पहले एनसीईआरटी से डिस्कस किए जाएंगे, पढ़ के आइएगा थोड़ा सा, ठीक है। ठीक ठाक चैप्टर है, ठीक ठाक है मतलब ठीक ठाक है, ठीक है, इसको टफ माना जाता है, ठीक, नोट कर लीजिएगा इसको।